अस्सलाम वालेकुम everyone, this is Ahmed Shafi. काफ़ी कोई हफ्ते भर से जो है वो सोशल मीडिया पे मैं ऑब्जर्व कर रहा हूँ कि जब से ये करेंसी हमारी जो है वो डी वैल्यू की गई है, गवर्नमेंट ने अपना कंट्रोल इसके ऊपर से रिमूव किया है, कैप रिमूव किया है और सडनली ये 275 280 क्रॉस कर गई है। तो मतलब एक बड़ा पैनिक और बड़ा एक समझें वो डीमोटिवेटिंग वीडियोस, डीमोटिवेटिंग पोस्ट चले जा रहे हैं कि भाई बस अब सब ख़त्म हो गया है, ना आप खाने पीने को होगा कुछ आपके पास, ना आपके पास फ्यूल होगा अल्लाह ना करे, ना आपके पास मेडिसिन होंगी, ना आपके पास, अभी मैंने थोड़े दिनों पहले देखना शुरू किया तो ना आपके पास चाय होगी। तो मैं आपको इस वीडियो में ज़रा कुछ वैलिड पॉइंट्स डिस्कस करना चाह रहा हूँ कि why IMF deal this time will be good for us और ये जो डील है और ये जो सख्त शराइत हैं ये इफेक्टिवली हमारे लिए बेनिफिशियल कैसे होंगी। अच्छा देखें, सबसे पहली बात तो ये जिनको लगता है भाई फ्यूल ख़त्म हो जाएगा, खाना पीना ख़त्म हो जाएगा, खुदा न खास्ता सब्जियाँ नहीं हैं, मेडिसिन नहीं है, पेट्रोल नहीं है, पोर्ट पे कंटेनर फंसे हुए, डॉलर्स नहीं है मुल्क के अंदर, तो ये वो बातें कर रहे हैं। देखिए सबसे पहली बात तो एक चीज़ रिकग्नाइज कीजिएगा कि इंशाअल्लाह ताला ऐसा कुछ भी नहीं होगा, क्योंकि पोर्ट पे खड़े कंटेनर्स जो है ना वो पोर्ट पे आ चुके हैं भाई, <laughs> अब वो वापस नहीं जाएंगे, मतलब कि वापस चले गए और आपके पास जो है वो शॉर्टेज हो गई, वो सूनर और लेटर क्लियर होने। गवर्नमेंट के पास बहरहाल अपनी इनएफिशिएंसीज, बेशक मुझे तो ऐसा लगता है कि हम सत्तर साल से इनएफिशिएंसीज का शिकार हैं। इनएफिशिएंसीज की वजह से आपके पास डॉलर्स नहीं है, ये बात बिल्कुल तय है। लेकिन देखें डॉलर्स का मैंने पहले भी अपनी वीडियो बनाई हुई है, डॉलर्स के जो मेजर सोर्सेज हैं, फॉरेन रेमिटेंसेज जो आपको वर्कर्स बाहर से जो लोग काम कर रहे होते हैं रेमिटेंसेज भेजते हैं, वो बिल्कुल ब्लॉक हुई थी क्योंकि आपने डॉलर रेट स्टॉप किया हुआ था, तो एक ग्रे मार्केट क्रिएट हो गई थी, तो लोग उस चैनल को यूज़ कर रहे थे, आपके पास वो वहां से डॉलर्स नहीं आ रहे थे। सेकंड, क्योंकि आपके पास IMF से डील नहीं हुई थी तो आपके जो लेंडर्स हैं या जो आपके हेल्प करते हैं सऊदी अरब वगैरह, वो भी बिल्कुल रुके हुए थे, वहां से भी फंड्स बिल्कुल जो है वो ड्राइड अप थे। थर्ड, एक्सपोर्टर्स जिन्होंने पाकिस्तान से बाहर माल बेचा था बट उनको वहां से डॉलर्स मिल गए थे, दे न्यू कि यार अगर हम डॉलर्स मंगवाएंगे तो हमें दो सौ सत्ताईस अट्ठाईस रुपए मिल रहे थे, गवर्नमेंट ने कैप लगाया हुआ था, और अब जो है फ्यूचर में ये बढ़ भी जाएगा, ये भी उनकी एंटिसिपेशन थी, या अगर फॉरन चाहिए तो ग्रे मार्केट से मंगवा लें, तो तीनों तरफ से आपके पास चीजें ड्राइड अप हुई थी। अब होगा क्या भाई कि जब दो सौ सत्तर दो सौ अस्सी रुपए का डॉलर हो गया है तो आहिस्ता आहिस्ता अब ग्रे मार्केट और ऑफिशियल मार्केट में गैप कम होना शुरू हो गया। अभी तक खत्म नहीं हुआ ना, मुझे ऐसा लगता है कंप्लीट खत्म होगा, मैं इस पर फ्यूचर में वीडियो भी बनाऊंगा, लेकिन यह है कि आहिस्ता आहिस्ता कम होना शुरू हो गया तो कुछ रेमिटेंसेज आना शुरू हो गई। ठीक है, IMF की डील के आप करीब हैं, जैसी वो डील हो जाती है, क्योंकि आपने उनकी अच्छी खासी बातें तो मान ली हैं, वहां से आपके पास जो है वो लेंडर्स के थ्रू, IMF के थ्रू डॉलर्स आना शुरू हो जाएंगे। और थर्ड, अब एक्सपोर्टर्स को भी जब पता है कि यार अब डॉलर रेट बढ़ चुका है और अब हम पैसे मंगवाएंगे तो हमें कोई इतना ज़्यादा डिफरेंस नहीं मिलेगा, तो वो भी अपने जो है वो डॉलर्स बाहर से मंगवा लेंगे, तो डॉलर्स आपके पास आ जाएंगे। और पोर्ट पे भाई जितने कंटेनर्स खड़े हुए हैं, रिपीट अगेन, वो वापस नहीं जाएंगे, they have to get cleared, वो आपके पास लैंड कर चुके हैं। तो वक्ती प्रॉब्लम ज़रूर हो सकती है, बट ऐसा नहीं है कि जो लोग इतनी मेजर बातें कर रहे हैं कि खुदा ना खास्ता मेडिसिन नहीं होंगी, पेट्रोल नहीं होगा, फूड नहीं होगा, ऐसा कुछ भी जो है वो नहीं होने वाला। और मैं इस पे एक वो हम हमेशा IMF को बुरा भला तो ज़रूर कहते हैं, ठीक, इवन हमारे जो गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हैं वो भी इसको बुरा भला कहते हैं, लेकिन फॉर the first time मुझे ऐसा लग रहा है कि जिस तरह से हमारी कंट्री रन की जा रही है ना, IMF की डील हमारे लिए बेहतर है। इससे देखें इन्फ्लेशन तो आएगी, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन एक स्टडी ये कह रही थी कि अगर आप IMF की बात नहीं मानोगे 65 परसेंट इन्फ्लेशन आएगी कंट्री में, और IMF की बात नहीं मानोगे तो 35 परसेंट इन्फ्लेशन आएगी। तो आपने लेस इविल चूज करना था तो इन्फ्लेशन तो आएगी। बट IMF की मेजर कंडीशंस हैं क्या भाई? उनकी कंडीशन ये है कि government officials, bureaucrats, government servants grade सत्रह से बाईस तक के अपने एसेट्स और फैमिली के नाम पे भी जो एसेट्स हैं वो पब्लिकली डिस्क्लोज करें। तो ये कौन सी उनकी बुरी शर्त है भाई? ये तो मुल्क के लिए एक अच्छी शर्त है। सेकंड उनकी शर्त है कि पॉलिटिकल कंसेंसस पैदा करें तब हम आगे बढ़ेंगे। इस वक्त जिस तरह के पॉलिटिकल हालात आपको चल रहे हैं, हर पार्टी एक दूसरे से लड़ने को तैयार है, कोई कौमी इश्यूज पर बैठने को तैयार नहीं है। तो IMF ने शर्त रख दी है कि भाई आप पॉलिटिकल कंसेंसस क्रिएट करें, और ये जो हमारे प्राइम मिनिस्टर ने ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस रखी है, शायद ये भी इसी सिलसिले की एक कड़ी है। तो पॉलिटिकल कंसेंसस भी IMF की वजह से ही पैदा होगा, क्योंकि ये उन्होंने कंडीशन रख ली है, तो ये भी आपके मुल्क के लिए अच्छी चीज है। फिर उन्होंने कहा है कि भाई आप अपना टैक्स नेट बढ़ाएं। तो जाहिर है अब दो चार परसेंट लोग सैलरीड तबका टैक्स दे रहे हैं, बाकी लोग मजे कर रहे हैं, तो ये भी कोई बुरी शर्त नहीं है कि भाई सैलरीड लोग अपने, सॉरी जो आप है वो अपनी पॉपुलेशन का टैक्स नेट बढ़ाएं। और चौथी, जो स्टेट ओन्ड एंटरप्राइजेस मुसलसल सिर्फ लॉस में पैसे खाए जाते हैं उनके लॉसेस कम करें। तो आपको पता है भाई हमारी कुछ ऐसी स्टेट ओन्ड एंटरप्राइजेस हैं जिन्होंने सारी जिंदगी अवाम का पैसा टैक्स का खाया ही है, उन्होंने कुछ प्रोडक्टिव प्रोड्यूस नहीं किया, तो उनके लॉसेस कट डाउन करें, उनको प्राइवेटाइज करें, उनको बेचें, ये भी कोई बुरी शर्त नहीं है। तो IMF की शर्तें फॉर the first time हर हाल में पाकिस्तान के लिए बेनिफिशियल लग रही हैं। और जो लोग ये समझ रहे हैं कि यार इससे मामला बहुत खराब हो जाएंगे, तो अल्हम्दुलिल्लाह ऐसी कोई बात मुझे नजर नहीं आ रही। ठीक है, अपना बहुत ख्याल रखिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा, आपको पसंद आए तो। टेक केयर, अल्लाह हाफिज।